नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार यूनिक परिवार में। और दोस्तों, जो भी हमारे दोस्त हैं, जो भी हमारे फ्रेंड हैं, इंजीनियर साहब लोगों के लिए एक बहुत ही सुनहरा अवसर और बहुत ही एक उन लोगों के लिए गुड न्यूज है। ये है कि उन लोगों का जो भी 2018 और 2016 का जो एग्जाम नहीं हुआ था वो एग्जाम की डेट आ गई है। सब लोगों ने जाकर के लखनऊ में धरना प्रदर्शन दिया, इस वजह से उनको एग्जाम डेट मिल गई है। बाकी आप लोगों को पता है कि आप लोगों का भाई ratnakar आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ हर एग्जाम में करता रहता है। तो इस एग्जाम में कंप्यूटर के क्वेश्चंस हैं, आपको पता है कि इस एग्जाम में कंप्यूटर भी आ रहा है और पूरे यूट्यूब पे अगर कंप्यूटर के मामले में देखा है तो आपका अपना भाई आपके साथ हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में शामिल रहता है। तो इसमें क्यों ना, इससे अच्छा मौका कब मिलेगा। तो आप लोगों के लिए एक बहुत ही खुशखबरी लेके आया हूं कि जो इसकी क्लास है वो मैं आप लोगों को प्रोवाइड करने वाला हूं। उसके लिए मैं आपको यहां सिलेबस डिस्कस कर देता हूं। आपको टाइम शेड्यूल, डेट और डे जानने के लिए नीचे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे, डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर पे आप व्हाट्सएप या फिर कॉल कर सकते हैं हमें दोस्तों। तो हम लोग सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं कि इसमें छोटा सा सिलेबस है, बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं जिनके क्वेश्चंस, लेकिन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जो हैं उनको डिस्कस करेंगे, जो न्यू वर्जन्स के क्वेश्चन अपडेट हुए हैं उनको हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों। तो चलिए पहले हम लोग सिलेबस को डिस्कस कर लेते हैं, फिर आगे की बात करते हैं दोस्तों। देखो, अगर हम सिलेबस की बात करें तो जो सिलेबस है आपका बहुत बेसिक है, ठीक है। क्या है, सबसे पहले कंप्यूटर है, पेरिफेरल डिवाइस। पेरिफेरल डिवाइस की बात करेंगे हम लोग, इनपुट आउटपुट की बात करेंगे हम लोग। दूसरी चीज है नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम सबको पता है कि जो आपके चार कन्वर्जन्स होते हैं, बेसिक चीजें यार, उसे बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मेमोरी की बात करें, कंप्यूटर कैसे सोचता है, कैसे काम करता है, हम इसकी भी बात करेंगे, पूरा डिस्कस करेंगे पूरा डिटेल्स में। इंटरनेट है, मॉडम है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, और उसके बाद ये आपका लैंग्वेज है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ये आपका है, जिसमें एमएस वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट भी आता है। इन तीनों चीज को देखेंगे, प्लस ईमेल को भी देखेंगे। और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज जिससे क्वेश्चन, ये तो आपका डिटेल दिया हुआ है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जान लो कि सिक्योरिटी से क्वेश्चन आएगा, साइबर सिक्योरिटी से। किससे आएगा? साइबर सिक्योरिटी से क्वेश्चन आएगा। और ये पूरे यूट्यूब पे कोई नहीं बताया है, कान खोल करके सुन लो। साइबर सिक्योरिटी से क्वेश्चन आएगा। और आपका जो ई गवर्नेंस है, जो ई गवर्नेंस की टॉपिक होती है, उससे भी क्वेश्चन पूछेगा। इसलिए मैं आपको बता दे रहा हूं कि जहां से कहीं से भी पढ़ना, सिर्फ प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस सेट को ना सॉल्व करके कुछ नए अपडेट्स को भी देखना कि मार्केट में कौन-कौन से कंप्यूटर के लेकर के अपडेट्स आए हुए हैं, इनको भी ध्यान रखते हुए, क्योंकि ये सब ट्रेंडिंग टॉपिक चल रही है और हम लोग इसी टॉपिक को डिस्कस करेंगे और साथ में जो भी प्रीवियस क्वेश्चंस पेपर हैं उनको भी सॉल्व करेंगे और नए वर्जन के साथ अपडेटेड चीजें लेकर के आए हैं। तो दोस्तों याद रखना, हम लोग जो है बहुत जल्दी क्लास को स्टार्ट करें। फटाफट व्हाट्सएप पे आप हमें कांटेक्ट करें और जाकर के एक सबसे सबसे अच्छी बात मैं आपको बता दूं कि जुड़ने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको जाना है प्ले स्टोर पे, यूनिक ग्रुप एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और जाकर के आप वहां से upsssc je 2016, 2016-18 का एग्जाम आप लोग जाकर के वहां से कंप्यूटर क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं और साथ में नीचे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सभी लोगों को। जय हिंद।